नमस्कार दोस्तों लक्षन हो सकते हैं. Ferinova XT Tablet का उप्योग शरीर में Iron Deficiency Anemia होने पर किया जाता है. यानि शरीर में Iron की कमी की वज़ा से खून की कमी होने पर या खून की कमी को होने से रोकने के लिए Ferinova XT Tablet का उप्योग किया जाता है. फेरिनोवा XT टैबलेट शरीर में खून की कमी को पूरा करती है और शरीर की कमजोरी को दूर करने में मदद करती है शरीर में खून की कमी को मेडिकल भाशा में एनीमिया भी कहते है प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को भी Dr. Ferinova XT Tablet को लेने की सला दे सकता है प्रेगनेंट महिलाओं को प्रेगनेंसी के दौरान आइरन और फॉलिक एसिड की अधिक आवशक्ता होती है प्रेगनंसी के दौरान अगर कोई महिला परियाप मात्रा में आइरन का सेवन नहीं करती है, तो प्रेगनंट महिलाओं में खून की कमी हो सकती है फेरिनोवा एकस्टी टैबलेट के अंदर आइरन के साथ साथ फॉलिक एसिड भी मौजूद होता है फॉलिक एसिड शरीर में कार्बो हाइडरेट को ग्लुकोज में बदलने का काम करता है, जिसकी वज़ा से शरीर को एनरजी मिलती है प्रेगनंट महिलाओं में बच्चे के विकास के लिए भी फॉलिक एसिड बहुत ही जरूरी होता है इसके अलावा शरीर में फॉलिक एसिड की कमी होने पर भी शरीर में खून की कमी हो सकती है फेरिनोवा एकस्टी टैबलेट का सेवन महिलाएं वह पुरुष दोनों ही कर सकते है अब हम डिसकस करेंगे कि शरीर में खून की कमी होने पर क्या-क्या लक्षन हो सकते है शरीर में खून की कमी होने पर शरीर में बहुत ज्यादा थकान होना, शरीर में बहुत ज्यादा कमजोरी होना, तवचा और आंखों में पीलापन होना, उठते या बैठते समय चक्कर आना, हाथों व पैरों का ठंडा होना, सिरदर्द रहना, छाती में दर्द होना, नाखोनों का कमजोर होना व नाखोनों का आसानी से तूटना, शरीर का तापमान कम रहना, सांस लेने में तकलीफ होना, सांस फूलना और दिल की धड़कन का तेज होना आदी लक्षन शरीर में खून की कमी होने पर हो सकते हैं. इसके अलावा मिट्टी या कागस खाने की इच्छा होना आदी लक्षण भी शरीर में आईरन की कमी होने पर भी हो सकते हैं. यदि कोई छोटा बच्चा ज्यादा मिट्टी खाता है, तो ये लक्षण शरीर में आईरन की कमी होने पर भी हो सकते हैं शुरुआत में ज्यादातर व्यक्तियों में खून की कमी होने पर कोई लक्षण नहीं होते हैं लेकिन जब शरीर में एनीमिया की गंभीरता बढ़ती जाती है वैसे वैसे एनीमिया के लक्षण भी बढ़ते जाते हैं इसलिए शरीर में खून की कमी को पूरा करने के लिए और शरीर में कमजूरी को दूर करने के लिए डॉक्टर फेरिनोवा XT टैबलेट को लेने की सला दे सकता है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपिया वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। साइड इफेक्ट्स की बात करे तो वैसे तो ज्यादा तर व्यकतियों में फेरिनोवा XT टैबलेट की वज़े से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं। लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में फेरिनोवा XT टैबलेट की वज़ा से कुछ साइड एफेक्ट्स हो सकते हैं. फेरिनोवा XT टैबलेट की वज़ा से कुछ व्यक्तियों में कब्स होना या दस्त होने की समस्या हो सकती हैं. इसके अलावा कुछ व्यक्तियों में फेरिनोवा XT टैबलेट की वज़ा से उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, बध़जमी या सीने में जलन होना और पेट में दर्ध हो सकता है. आम तोर पर ये साइड इफेक्ट्स अस्थाई होते हैं और जैसे जैसे आपका शरीर फेरिनोवा XT टैबलेट के साथ तालमेल बनाता है, वैसे वैसे ये साइड इफेक्ट्स भी कम हो जाते हैं. यदि इन में से कोई भी side effects लगातार बना रहता है या ज्यादा होता है तो आपको तुरंथ ही doctor से परामर्श लेना चाहिए फेरिनोवा XT tablet की वज़ा से तट्टी का रंग ब्लाक होना एक सामान्य बात है अब हम discuss करेंगे कि फेरिनोवा XT tablet को कैसे लेना recommended होता है फेरिनोवा XT tablet को खाना खाने से एक घंटे पहले या खाना खाने के दो घंटे बाद लेना recommended होता है फेरिनोवा XT tablet को लेने के बाद कम से कम 20 मिनिट तक आपको लेटना या सोना नहीं चाहिए आम तौर पर 18 साल से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्तर फेरिनोवा XT tablet को दिन में एक ही बार लेने की सला देते हैं ज्यादातर प्रेगनेंट महिलाओं को डॉक्टर फेरिनोवा एकस्टी टैबलेट को प्रेगनेंसी के पहले 12 सप्ता यानि प्रेगनेंसी के पहले 3 महिने पुरे होने के बाद ही फेरिनोवा एकस्टी टैबलेट को शुरू करने की सलाह देते हैं क्योंकि प्रेगनन्सी के पहले तीन महिने के अंदर प्रेगनन्ट महिलाओं को उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना या मुंग का स्वाद खराब होना आधी समस्याएं अधिक होती हैं। इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं को डॉक्टर प्रेगनेंसी का चौथा महिना शुरू होने के बाद ही फेरिनोवा XT टैबलेट को शुरू करने की सलाह देते हैं। लेकिन यदि किसी प्रेगनेंट महिला को एनीमिया की गंभीरता ज्यादा है, तो डॉक्टर प्रेगनेंट महिलाओं को प्रेगनेंसी की शुरूात से भी फेरिनोवा XT टैबलेट को लेने की सलाह दे सकते हैं। फेरिनोवा XT टैबलेट की डोज, उम्रशरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको फेरिनोवा XT टैबलेट को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे कि फेरिनोवा XT टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। डॉक्टर फेरिनोवा XT टैबलेट के साथ विटामिन C की टैबलेट या विटामिन C से भरपूर खादय पदार्थों जैसे टमाटर, आवला, संतरा, स्ट्रॉबेरी, अंगूर, अम्रूद और कीवी आधी को खाने की सला दे सकता है। क्योंकि विटामिन C शरीर में आईरन के अवशोशन को बढ़ावा देता है, जिसकी वजह से फेरिनोवा XT टैबलेट की प्रभावशीर्ता बढ़ जाती है। आईरन के साथ चाए, कॉफी, साबुत अनाज, अंडे और दूद या दूद से बने खादय पदार्थों को खाने से बचना चाहिए, क्योंकि इनकी वजह से शरीर में आईरन का अवशोशन कम हो सकता है। शरीर में एनीमिया की जाच कराए बिना फेरिनोवा XT टैबलेट को ज्यादा लंबे समय तक नहीं लेना चाहिए, क्योंकि शरीर में एनीमिया होने के अन्यकारण भी हो सकते हैं। जैसे शरीर में विटामिन B12 की कमी होना, हीमोलिटिक एनीमिया होना, अप्लास्टिक एनीमिया होना और साइड्रोब्लास्टिक एनीमिया होना। अगर आपके शरीर में खून की कमी किसी अन्यकारण की वजह से है और आप शरीर में खून की कमी को पूरा करने के लिए डॉक्तर की सला के बिना ही लगातार कई महिनों से फेरिनोवा एकस्टी टेबलेट को ले रहे हैं। तो ऐसी स्थिती में फेरिनोवा एक्सटी टैबलेट को लेने से शरीर में आइरन की ओवरडोज हो सकती है। शरीर में आइरन की ओवरडोज लिवर, हार्ट, ब्रेन और शरीर के अन्य ओगन्स को नुकसान पहुचा सकती है। इसलिए डॉक्टर की सलाह के बिना ज्यादा लंबे समय तक फेरिनोवा एक्सटी टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। फेरिनोवा एक्सटी टैबलेट को लेने से दवाईया आपस में एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट कर सकती है। जिसकी वजह से दवा की प्रभावशीलता कम हो सकती है। या साइड इफेक्स होने का भी जोखिम अधिक हो सकता है। अगर आप इन में से कोई भी दवा लेते हैं, तो आपको फेरिनोवा एक्सटी टैबलेट और इन दवाओं में कम से कम दो से लेकर तीन घंटे का गैप रखना चाहिए। अगर आप अपने शरीर में खून की कमी को प्राकृतिक खाद्याय पदार्थों से पूरा करना चाहते हैं, तो आपको आवला, जामुन, अनार, चुकंदर, सेब, पालक, सूखी किश्मिश, अम्रूद, केला, बादाम, काजू, अखरोट, तिल, गुड़ और मुंगफली आदी का सेवन पर्याप्त मात्रा में करना चाहिए, क्योंकि इन में आईरन भरपूर मात्रा में पाया जाता है, और इनका नियमित रूप से सेवन शरीर में खून की कमी को दूर करता है, और शरीर में खून की कमी होने से बचाव करता है, वीडियो को देखने के लिए आप कमेंट करके पुछ सकते हैं